आप जिनकी तस्वीर देख रहे हैं ये कास्मीर की टीवी आर्टिस्ट है महरीन भट 25 माई को इस टीवी कलाकार की का मडर आतंकवादियों ने कर दिया लोग कहते हैं कि भई आतंकवादियों प्यार महबत के लिए लड़ते हैं कौन सी महबत है जो एक फोटी शेवन से निकलती है और कास्मीर के लोगों पर बरस जाती है उनकी जान ले लेती है और इनकी जान लेने से कौन सा खुदा है जो खूस हो जाता है जब इनकी जान जाती है कलाकारों की तब हिंदूस्तान के शिकलरवादी जो फोर्सेज है अपने आपको जो छट में शिकलरवादी कहते हैं उनकी कोई अवाज नहीं आती है वो ये मान चुके हैं कि हम लोगों का ये हौक है कि न्याय के तरफ जुकने वाल लोगों का अलोचना करना वो तो भारतिय शेना धन्यवाद के पात्र है कि महरीन भठ टीवी कलाकार को जो कास्मीर में रहती थी मार करके जैसे ही आतंकवादी बाहर निकले इनकी खबर दूर तक फैल गई और इनको घेर लिया गया और घेर करके चौबिस घंटा के अंदर इन तीनों टर्रिस्ट को मडर कर दिया गया मार दिया गया एक बहुत बड़ी शकून की जिन्दगी कास्मीर के लोगों ने ली एक शकून का सांस लिया कि महरीन भठ तो बुलाई नहीं जा सकती है लेकिन इनको इनकी हत्याक हरने वाले को बक्षा भी नहीं जा सकता है और एक के बदले हमने तीन को मार करके भारत सरकार के सपूत सेना के जवानों ने कैसी मिशाल पेस की वो भी चौबिस घंटा के अंदर की आतंकवादियों को सो बार सोचना होगा अब महबुबा मुफ्ती हो चाहे अबदल्ला हो फारुक अबदल्ला हो इनको सोचना होगा कि भारत के सेना भारत के सरकार वो सरकार नहीं है जो चौदा से पहले थी अब ये सरकार बंदुख चलाना भी जानती है गोलिया चलाना भी जानती है और मारना भी जानती है हर बात में रोने वाले फारुक अबदल्ला इस दूर दर्शन के कलाकार के लिए एक सोख सभा भी नहीं आयोजित कर पाए आना उसके बारे में बोल पाए इससे आपको पता चलता है कि ये लोग किसके लिए जीते हैं सरस्थ तो ये है कि ये लोग आतंकवादियों के लिए ही जीते हैं और आतंकवादी जब किसी की हत्या करते है तब इन लोगों को क्या होता है भगवान जाने उस समय इनकी जुबान बंध हो जाती है उस समय ये कोई प्रेस कर्फरेश नहीं करते है उस समय लोगों का आवाहन नहीं करते है और इस तरह से कास्मीर के लोगों की जो इन टेर्रिस्ट के कहने में नहीं रहते हैं उनकी हत्या कर दी जाती है लेकिन भारत की सेना अमुस्तैद है सिमाओं पर और सिमाओं के अंदर भी जरा देखिए ये लोग मार करके भागे 24 घंटा के भितर इन लोग को अभी मडर कर दिया गया धन्यवाद